C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा-6 की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय 11, Beejganit, पृष्ठ 253। प्रश्नावली 11.3। 1। आप तीन संख्या 5, 7 और 8 से संख्याओं वाले चर नहीं जितने Vyanjak बना सकते हैं बनाइए। एक संख्या एक से अधिक बार प्रयोग नहीं की जानी चाहिए। केवल योग, व्यवकलन यानी घटाना और गुणन का ही प्रयोग करें। संकेत: तीन संभावित Vyanjak 5 जमा कोष्ठकों में 8 घटा 7, 5 घटा कोष्ठकों में 8 घटा 7 और 5 गुणा 8 जमा 7 हैं। अन्य Vyanjak बनाइए। 2। निम्नलिखित में से कौन से Vyanjak केवल संख्याओं वाले Vyanjak ही हैं? ए. वाई जमा 3, बी. 7 गुणा 20 घटा 8 जेड, सी. 5 गुणा कोष्ठकों में 21 घटा 7 जमा 7 गुणा 2, डी. 5, ई. 3 एक्स, एफ. 5 घटा 5 एन, जी. 7 गुणा 20 घटा 5 गुणा 10 घटा 45 जमा पी। 3। निम्न व्यंजकों को बनाने में प्रयुक्त संक्रियाओं यानी योग, व्यवकलन, गुणन, विभाजन को पहचानिए यानी छांटिए और बताइए कि ये Vyanjak किस प्रकार बनाए गए हैं। ए. Z जमा 1, z घटा 1, y जमा 17, y घटा 17, बी. 17 वाई, y बटा 17, 5 जेड, सी. 2 वाई जमा 17, 2 वाई घटा 17, डी. 7 एम माइनस 7 एम जमा 3 माइनस 7 एम घटा 3। 4। निम्नलिखित स्थितियों के लिए Vyanjak दीजिए। ए. पी में 7 जोड़ना, बी. पी में से 7 घटाना, पृष्ठ 254। सी. पी को 7 से गुणा करना, डी. पी को 7 से भाग देना, ई. माइनस एम में से 7 घटाना, एफ. माइनस पी को 5 से गुणा करना, जी. माइनस पी को 5 से भाग देना, एच. पी को माइनस 5 से गुणा करना।
पाँच। निम्नलिखित स्थितियों के लिए Vyanjak दीजिए। ए, दो एम में ग्यारह जोड़ना। बी, दो एम में से ग्यारह घटाना। सी, वाई के पाँच गुने में तीन जोड़ना। डी, वाई के पाँच गुने में से तीन घटाना। ई, वाई का माइनस आठ से गुणा। एफ, वाई को माइनस आठ से गुणा करके परिणाम में पाँच जोड़ना। जी, वाई को पाँच से गुणा करके परिणाम को सोलह में से घटाना। एच, वाई को माइनस पाँच से गुणा करके परिणाम को सोलह में जोड़ना। छह, ए, टी और Char का प्रयोग करके Vyanjak बनाइए। एक से अधिक संख्या संक्रिया का प्रयोग न करें। प्रत्येक Vyanjak में टी अवश्य होना चाहिए। बी, वाई, दो और सात का प्रयोग करके Vyanjak बनाइए। प्रत्येक Vyanjak में वाई अवश्य होना चाहिए। केवल दो संख्या संक्रियाओं का प्रयोग करें। ये भिन्न भिन्न होनी चाहिए। ग्यारह दशमलव आठ। व्यावहारिक रूप से व्यंजकों का प्रयोग। हमारे सम्मुख कई व्यावहारिक परिस्थितियाँ आ चुकी हैं जहाँ Vyanjak उपयोगी होते हैं। आइए कुछ को याद करने का प्रयत्न करें। परिस्थिति साधारण भाषा में वर्णित। चर व्यंजकों का प्रयोग करते हुए कथन। एक, सरिता के पास अमीना से दस कंचे अधिक हैं। मान लीजिए अमीना के पास x कंचे हैं। सरिता के पास x जमा दस कंचे हैं। दो, बालू राजू से तीन वर्ष छोटा है। मान लीजिए राजू की आयु x वर्ष है। बालू की आयु x minus तीन वर्ष है। तीन, विकास की आयु राजू की आयु की दोगुनी है। मान लीजिए राजू की आयु x वर्ष है। विकास की आयु दो एक्स वर्ष है। चार, राजू के पिता की आयु राजू की आयु के तिगुने से दो वर्ष अधिक है। मान लीजिए राजू की आयु x वर्ष है। राजू के पिता की आयु तीन एक्स जमा दो वर्ष है।
आइए ऐसी ही अन्य परिस्थितियों को देखें। परिस्थिति साधारण भाषा में वर्णित। चर व्यंजकों का प्रयोग करते हुए कथन। पाँच। आज से पाँच वर्ष बाद सुजान की आयु क्या होगी? मान लीजिए सुजान की वर्तमान आयु वर्षों में वाई है। आज से पाँच वर्ष बाद सुजान की आयु वाई जमा पाँच वर्ष होगी। पृष्ठ दो सौ पचपन। छह। चार वर्ष पहले सुजान की आयु क्या थी? मान लीजिए सुजान की वर्तमान आयु वर्षों में वाई है। चार वर्ष पहले सुजान की आयु वाई माइनस चार वर्ष थी। सात। गेहूँ का प्रति किलोग्राम मूल्य चावल के प्रति किलोग्राम मूल्य से पाँच रुपए कम है। मान लीजिए प्रति किलोग्राम चावल का मूल्य पी रुपए है। गेहूँ का प्रति किलोग्राम मूल्य पी घटा पाँच रुपए है। आठ। प्रति लीटर तेल का मूल्य प्रति किलोग्राम चावल के मूल्य का पाँच गुना है। मान लीजिए चावल का प्रति किलोग्राम मूल्य पी रुपए है। प्रति लीटर तेल का मूल्य पाँच पी रुपए है। नौ। एक बस की चाल उसी सड़क पर जाते हुए ट्रक की चाल से दस किलोमीटर प्रति घंटा अधिक है। मान लीजिए ट्रक की चाल y kilometre प्रति घंटा है। बस की चाल y जमा दस किलोमीटर प्रति घंटा है। ऐसी ही कुछ अन्य परिस्थितियों को ज्ञात करने का प्रयत्न कीजिए। आप यह अनुभव करेंगे कि साधारण भाषा में ऐसे अनेक कथन हैं, जिन्हें आप चरों वाले व्यंजकों का प्रयोग होने वाले कथनों में बदल सकते हैं। अगले अनुच्छेद में हम देखेंगे कि किस प्रकार हम इन व्यंजकों द्वारा बने कथनों का अपने कार्यों में प्रयोग करते हैं। प्रश्नावली ग्यारह दशमलव चार। एक। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। ए। सरिता की वर्तमान आयु वाई वर्ष लीजिए। एक। आज से पाँच वर्ष बाद उसकी आयु क्या होगी? दो। तीन वर्ष पहले उसकी आयु क्या थी? तीन। सरिता के दादाजी की आयु उसकी आयु की छह गुनी है। उसके दादाजी की क्या आयु है?
चार, उसकी दादी जी दादाजी से दो वर्ष छोटी हैं। दादी जी की आयु क्या है? पाँच, सरिता के पिता की आयु सरिता की आयु के तीन गुने से पाँच वर्ष अधिक है। उसके पिता की आयु क्या है? बी, एक आयताकार हॉल की लंबाई उसकी चौड़ाई के तिगुने से चार मीटर कम है। यदि चौड़ाई बी मीटर है तो लंबाई क्या है? सी, एक आयताकार बक्स की ऊंचाई एच सेंटीमीटर है। इसकी लंबाई ऊंचाई की पाँच गुनी है और चौड़ाई लंबाई से दस सेंटीमीटर कम है। बक्स की लंबाई और चौड़ाई को ऊंचाई के पदों में व्यक्त कीजिए। डी, मीना, बीना और लीना पहाड़ी की चोटी पर पहुँचने के लिए सीढ़ियाँ चढ़ रही हैं। मीना सीढ़ी एस पर है, बीना मीना से आठ सीढ़ियाँ आगे है और लीना मीना से सात सीढ़ियाँ पीछे है। बीना और लीना कहाँ पर हैं? चोटी पर पहुँचने के लिए कुल सीढ़ियाँ मीना द्वारा चढ़ी गई सीढ़ियों की संख्या के चार गुने से दस कम हैं। सीढ़ियों की कुल संख्या को एस के पदों में व्यक्त कीजिए। पृष्ठ दो सौ छप्पन। ई, एक बस वी किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही है। यह दासपुर से बीसपुर जा रही है। बस के पाँच घंटे चलने के बाद भी बीसपुर बीस किलोमीटर दूर रह जाता है। दासपुर से बीसपुर की दूरी क्या है? इसे वी का प्रयोग करते हुए व्यक्त कीजिए। दो, व्यंजकों के प्रयोग से बने निम्न कथनों को साधारण भाषा के कथनों में बदलिए। उदाहरणार्थ, एक क्रिकेट मैच में सलीम ने आर रन बनाए और नलिन ने आर जमा पंद्रह रन बनाए। साधारण भाषा में नलिन ने सलीम से पंद्रह रन अधिक बनाए हैं। ए, एक अभ्यास पुस्तिका का मूल्य पी रुपए है। एक पुस्तक का मूल्य तीन पी रुपए है। बी, टोनी ने मेज पर क्यू कंचे रखे। उसके पास डिब्बे में आठ क्यू कंचे हैं। सी, हमारी कक्षा में एन विद्यार्थी हैं। स्कूल में बीस एन विद्यार्थी हैं।
डी, जग्गू की आयु z वर्ष है, उसके चाचा की आयु चार z वर्ष है और उसकी चाची की आयु चार z घटा तीन वर्ष है। ई, बिंदुओं यानी डॉट्स की एक व्यवस्था में आर पंक्तियां हैं। प्रत्येक पंक्ति में पांच बिंदु हैं। तीन, एक, मुन्नू की आयु x वर्ष दी हुई है। क्या आप अनुमान लगा सकते हैं कि x घटा दो क्या दर्शाएगा? संकेत, मुन्नू के छोटे भाई के बारे में सोचिए। क्या आप अनुमान लगा सकते हैं कि x जमा चार क्या दर्शाएगा और तीन x जमा सात क्या दर्शाएगा? बी, सारा की वर्तमान आयु y वर्ष दी हुई है। उसकी भविष्य की आयु और पिछली आयु के बारे में सोचिए। निम्नलिखित Vyanjak क्या सूचित करते हैं? Y जमा सात, y घटा तीन, y जमा चार एक बटा दो, y घटा दो एक बटा दो। सी, दिया हुआ है कि एक कक्षा के n विद्यार्थी फुटबॉल खेलना पसंद करते हैं। दो एन क्या दर्शाएगा? N बटा दो क्या दर्शा सकता है? संकेत, फुटबॉल के अतिरिक्त अन्य खेलों के बारे में सोचिए। ग्यारह दशमलव नौ, एक समीकरण क्या है? आइए आकृति ग्यारह दशमलव एक में दी हुई तीलियों से बने अक्षर एल के प्रतिरूप को याद करें। अपनी सुविधा के लिए हमने यहाँ आकृति ग्यारह दशमलव एक को पुनः बनाया है। विभिन्न संख्याओं के एल बनाने के लिए आवश्यक तीलियों की संख्या सारणी एक में दी गई थी। हम इस सारणी को पुनः यहाँ दे रहे हैं। सारणी एक, बनाए गए एल की संख्या, आवश्यक तीलियों की संख्या एक, दो, दो, चार, तीन, छः, चार, आठ, पाँच, दस, छः, बारह, सात, चौदह, आठ, सोलह, dash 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 dash.
पृष्ठ दो सौ सत्तावन। हम जानते हैं कि आवश्यक तीलियों की संख्या निम्न नियम से दी जाती है। दो एन, यदि n बनाए गए एल की संख्या है। अप्पू सदैव अलग तरीके से सोचता है। वह पूछता है, हम जानते हैं कि एल की संख्या दी हुई रहने पर आवश्यक तीलियों की संख्या किस प्रकार ज्ञात की जा सकती है। इसकी विपरीत प्रक्रिया के बारे में क्या कहा जा सकता है? माचिस की तीलियों की संख्या दी हुई रहने पर एल की संख्या कैसे ज्ञात की जा सकती है? हम अपने आप से एक निश्चित प्रश्न पूछते हैं। यदि दस तीलियाँ दी हुई हों तो कितने एल बनेंगे? इसका अर्थ है कि हम एल की संख्या अर्थात एन ज्ञात करना चाहते हैं यदि तीलियों की संख्या दो एन बराबर दस दी हुई है। यहाँ हम एक प्रतिबंध प्राप्त करते हैं जो चर एन द्वारा संतुष्ट होना चाहिए। यह प्रतिबंध समीकरण यानी इक्वेशन का एक उदाहरण है। हमारे प्रश्न का उत्तर सारणी एक को देखकर प्राप्त किया जा सकता है। N के विभिन्न मानों को देखिए। यदि n बराबर एक है तो तीलियों की संख्या दो है। स्पष्टतः प्रतिबंध संतुष्ट नहीं हुआ है, क्योंकि संख्या दो संख्या दस नहीं है। हम जाँच कर सकते हैं। N दो एन, क्या प्रतिबंध संतुष्ट है, हाँ या नहीं? दो, चार, नहीं। तीन, छह, नहीं। चार, आठ, नहीं। पाँच, दस, हाँ। छह, बारह, नहीं। सात, चौदह, नहीं। हम पाते हैं कि केवल n बराबर पाँच के लिए उपरोक्त प्रतिबंध अर्थात समीकरण दो एन बराबर दस संतुष्ट हो जाती है। पाँच के अतिरिक्त n के किसी भी अन्य मान के लिए यह समीकरण संतुष्ट नहीं होती है। आइए एक अन्य समीकरण को देखें। बालू राजू से तीन वर्ष छोटा है। राजू की आयु x वर्ष लेने पर बालू की आयु x घटा तीन वर्ष होगी। मान लीजिए कि बालू की आयु ग्यारह वर्ष है। तब आइए देखें कि हमारी विधि किस प्रकार राजू की आयु ज्ञात करती है। हमें बालू की आयु x घटा तीन बराबर ग्यारह प्राप्त है। ये है समीकरण दो। यह चर x में एक समीकरण है। हम x के विभिन्न मानों के लिए x घटा तीन के मानों की एक सारणी बनाते हैं। X, x घटा तीन।
तीन, शून्य, चार, एक, पाँच, डैश, छः, डैश, सात, डैश, आठ, डैश, नौ, डैश, दस, डैश, ग्यारह, डैश, बारह, नौ, तेरह, दस, चौदह, ग्यारह, पंद्रह, बारह, सोलह, तेरह, सत्रह, डैश, अठारह, डैश। पृष्ठ दो सौ अट्ठावन। जिन प्रविष्टियों को रिक्त छोड़ा गया है उन्हें पूरा कीजिए। सारणी से हम ज्ञात करते हैं कि केवल x बराबर चौदह के लिए प्रतिबंध x घटा तीन बराबर ग्यारह संतुष्ट होता है। अन्य मानों जैसे x बराबर सोलह या x बराबर बारह के लिए प्रतिबंध संतुष्ट नहीं होता है। अतः राजू की आयु चौदह वर्ष है। उपरोक्त का सार यह है कि एक समीकरण चर पर एक प्रतिबंध होता है। यह चर के केवल एक निश्चित मान के लिए ही संतुष्ट होती है। उदाहरणार्थ, समीकरण दो एन बराबर दस चर n के केवल मान पाँच से ही संतुष्ट होती है। इसी प्रकार समीकरण x घटा तीन बराबर ग्यारह चर x के केवल मान चौदह से ही संतुष्ट होती है। ध्यान दीजिए कि एक समीकरण के दोनों पक्षों के बीच में समता यानी समिका चिन्ह बराबर होता है। समीकरण बताती है कि बाएँ पक्ष यानी वाम पक्ष LHS का मान दाएँ पक्ष यानी दक्षिण पक्ष RHS के मान के बराबर है। यदि बायां पक्ष दाएँ पक्ष के बराबर न हो तो हमें समीकरण प्राप्त नहीं होती। उदाहरणार्थ, कथन दो एन संख्या दस से बड़ा है, अर्थात दो एन दस से बड़ा है एक समीकरण नहीं है। इसी प्रकार कथन दो एन संख्या दस से छोटा है, अर्थात दो एन दस से छोटा भी एक समीकरण नहीं है। साथ ही कथन कोष्ठकों में x घटा तीन ग्यारह से बड़ा और कोष्ठकों में x घटा तीन ग्यारह से छोटा समीकरण नहीं है। आइए अब आठ घटा तीन बराबर पाँच पर विचार करें।
यहाँ भी बाएँ पक्ष और दाएँ पक्ष के बीच में समता का चिन्ह बराबर है। दोनों पक्षों में चर संख्या नहीं है। यहाँ दोनों पक्षों में संख्याएँ हैं। हम इन्हें संख्यात्मक समीकरण कह सकते हैं। सामान्यतः शब्द समीकरण का प्रयोग केवल एक या अधिक चरों के होने पर ही किया जाता है। आइए एक प्रश्न हल करें। बताइए निम्नलिखित में से कौन-कौन से कथन समीकरण हैं? समीकरण की स्थिति में समबद्ध चर भी बताइए। ए x जमा बीस बराबर सत्तर, हाँ x। बी आठ गुणा तीन बराबर चौबीस, नहीं, यह एक संख्यात्मक समीकरण है। सी दो पी तीस से बड़ा, नहीं। डी एन घटा चार बराबर सौ, हाँ एन। ई बीस बी बराबर अस्सी, हाँ बी। एफ वाई बटा आठ पचास से छोटा, नहीं। समीकरणों के कुछ उदाहरण नीचे दिए जा रहे हैं। कुछ समीकरणों में संबद्ध चर भी दिए गए हैं। वांछित रिक्त स्थानों को भरिए। X जमा दस बराबर तीस, चर x। समीकरण तीन। P घटा तीन बराबर सात, चर p। समीकरण चार। तीन एन बराबर इक्कीस, चर डैश। समीकरण पाँच। टी बटा पाँच बराबर चार, चर डैश। समीकरण छः। दो एल जमा तीन बराबर सात, चर डैश। समीकरण सात। दो एम घटा तीन बराबर पाँच, चर डैश। समीकरण आठ। अभी आप सुन रहे थे Kaksha-6 की गणित की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। वाचन स्वर गौरव मारवा, निर्माण सहयोग सौम्या मलिक, निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.